नमस्कार, मैं हूं कपिल और आप देख रहे हैं Next9NEWS। हम बात कर रहे हैं akhilesh yadav की, जिनके मंत्री swami prasad maurya ने रामचरितमानस को लेकर एक बड़ा बयान दिया और उसके बाद लगातार बयानबाजी का दौर जारी है। हालांकि इस बीच उन्होंने चाचा शिवपाल को एक बड़ा पद दिया, राष्ट्रीय महासचिव का, आजम खान को भी दिया और swami prasad maurya को भी दिया, जिन्होंने रामचरितमानस को लेकर एक बड़ा बयान दिया था। अब ये देखने को मिल रहा है, साथ ही साथ सुनने को मिल रहा था कि जो उनकी राष्ट्रीय कार्यकारिणी है उसमें विस्तार हुआ है, उसमें तमाम ऐसे नेता थे जिनको जगह नहीं दी गई थी और इसी वजह से वो नाराज नजर आ, आ रहे थे। हालांकि इस नाराजगी को दूर करने के लिए akhilesh yadav ने तुरंत कदम उठाया और तमाम नेताओं को राष्ट्रीय कार्यकारिणी में जगह भी दे दी है। कौन है वो नेता, उनके बारे में जरा चर्चा कर लेते हैं। आपको बताएं कि राष्ट्रीय कार्यकारिणी जो नई गठित की गई थी उसमें तमाम कार्यकर्ताओं के असंतोष को दूर करने का एक बार फिर akhilesh yadav ने प्रयास किया है। अखिलेश ने अपनी राष्ट्रीय कार्यकारिणी में अब चार सवर्ण और एक अन्य पिछड़ा वर्ग यानी कि ओबीसी के नेता को शामिल कर लिया है। ये कदम पार्टी के कुछ वर्गों में कार्यकारिणी में उच्च जातियों के कम प्रतिनिधित्व को लेकर बातचीत के बाद सामने आया है। और फिलहाल आपको यह भी बता दें कि ओम प्रकाश सिंह, अरविंद सिंह गोप, विनय तिवारी, नीरज सक्सेना और राम प्रसाद चौधरी जैसे नामों को शामिल किया गया है। चौधरी एक गैर यादव ओबीसी हैं, अन्य उच्च जाति के हिंदू हैं। राष्ट्रीय कार्यकारिणी का ये तीसरा विस्तार है। पहली बार उनतीस जनवरी को इसकी घोषणा की गई थी और मूल रूप से अगर बात करी जाए तो कार्यकारिणी में बासठ सदस्य थे और इसी दिन उसे बढ़ाकर चौसठ किया गया और अब उनहत्तर टोटल अगर बात करी जाए तो सदस्य हो चुके हैं। और इसमें आपको बता दें कि ग्यारह यादव है, दस मुस्लिम है, पच्चीस गैर यादव ओबीसी हैं, नौ ऊंची जातियां जातियों के लोग हैं, छह दलित हैं, एक अनुसूचित जनजाति और एक ईसाई सदस्य हैं। तो कुल मिलाकर जिस तरीके से बताया जा रहा है कि तमाम कार्यकारिणी का विस्तार किया जा चुका है। ओम प्रकाश सिंह ने कार्यकारिणी की घोषणा के तुरंत बाद अपने ट्वीट में इस बात की नाराजगी को जाहिर किया था और लिखा था कि ये अलग बात है कि मैंने कभी जताया नहीं, मगर तू ये ना समझे कि तूने दिल दुखाया नहीं। इस तरीके की बातें जो है वो करते हुए नजर आए थे। लेकिन उसके तुरंत बाद akhilesh yadav ने इस नाराजगी को भांप लिया और कहीं ना कहीं वो ये चाहते हैं कि निकाय चुनाव से पहले कोई बड़ी फजीहत ना हो और उसी के चलते एक बड़ा कदम akhilesh yadav की तरफ से उठाया गया है। बड़ा सवाल यही उठता है कि क्या akhilesh yadav आने वाले वक्त में वोट बैंक को साधने के लिए हर वो कोशिश करते हुए नजर आ रहे हैं जो शायद वो नहीं करते। तमाम सवालों के साथ छोड़े जा रहे हैं। देखते रहिए Next9NEWS। नमस्कार।